ओम प्रियंगु कलिका श्यामम रूपेण प्रीतमम बुधम सौम्यम सौम्यम गुणपेतम तम बुधम पनाम्यहम।
हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा मिथुन लगन, मिथुन राशि के बारे में। और जो तीन नंबर की राशि है, तीन नंबर लगन अगर आपकी कुंडली में है तो ये वीडियो उनके लिए है। तीन नंबर लगन का स्वामी जो है वो बुध है। इसमें क्या उनकी नेचर होती है उसके बारे में और उनकी खूबियाँ सब मैं आपको इस वीडियो के बारे में आज में बताऊंगा। मैं आपको मिथुन लगन जो है वो एक बुध का लगन है, बुध इसका स्वामी है। इनका जो जो रत्न है बुध के लिए वो पन्ना है, ग्रीन कलर है। ग्रीन कलर अगर बुध केंद्र में है लगन को छोड़ के, लग्नेश अगर लगन में पड़ा हो तो ग्रीन कलर मना है, अदरवाइज आपके लिए ग्रीन कलर काफ़ी लकी है। जो मिथुन लगन वाले हैं, जो बच्चा ऐसा बच्चा है वो मतलब हर चीज़ को बहुत जल्दी कैच कर लेता है और छोटी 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 बातें अपनी मम्मी को सारी चीज़ें वो शेयर करता है। पाँच नंबर में तुला राशि बढ़ती है तो वो एंटरटेनमेंट की राशि है। मूवी का काफ़ी शौक रहता है इनको, उनके जैसे एक्टिंग करने का शौक रहता है। किसी बच्चे की अगर नेचर हो तो मिथुन लगन आपकी कुंडली के बच्चे में किसी का है तो जरूर देखेगा ऐसे, उसकी नेचर ऐसी ही होगी। और उनके लिए जब जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती है, छोटी उम्र में पैसा कमाने के बारे में सोचते हैं। तुला लगन वाले जो हैं उनके काफ़ी अच्छे मित्र होते हैं। तुला लगन वाले, एरीज लगन वाले, R A S P J, ये इनके जो सबसे क्लोज जो दोस्त होते हैं इस नाम से है। म्यूज़िक का शौक है इनको, गाना गाने का, गुनगुनाने का, बाथरूम में गुनगुनाना, गाने बोलना, किशोर रफ़ी पुराने गाने को सुनना, जब कोई महफिल लगी हो वहाँ पे गाने सुनाना सुनना, और इनको काफ़ी अच्छा लगता है वो माहौल इनको, क्योंकि सात नंबर जो है इनके फिफ्थ हाउस में है, एंटरटेनमेंट के खाने में है, तो एंटरटेनमेंट तो इनको चाहिए चाहिए लाइफ में। अगर पाँच दिन ये काम कर रहे हैं तो एक दिन इनको चाहिए चाहिए एंटरटेनमेंट के लिए, और वो करते रहेंगे तो उनकी ऐशोप्रस्ती हमेशा कायम रहेगी। हरी मिर्च खाने का काफ़ी शौक होता है, खाने में स्पाइसी होना चाहिए। हरी मिर्च खाने का अगर शौक है तो इसका मतलब है कि आपका मिथुन लगन में बुध उच्च का पड़ा हुआ है। और जिसके इनकी लाइफ में इनका लाइफ पार्टनर आता है तो इनका भाग्य उदय होता है, और जैसे इनका भाग्य उदय होता है, उनकी जैसे जैसे बचपन में नेचर थी बच्चे की अपनी माँ को सारी चीज़ें बतानी, ऐसे ही इनकी नेचर अपनी वाइफ के साथ बनती है। मतलब हर चीज़ अपनी वाइफ को डिटेल में बताते हैं, तो उनकी वाइफ के साथ बॉन्डिंग काफ़ी अच्छी होती है अगर कुंडली में बृहस्पति अच्छा पड़ा हुआ तो। क्योंकि सेवन्थ हाउस में नौ नंबर राशि बढ़ती है तो बृहस्पति अगर अच्छा है तो इनकी वाइफ काफ़ी धार्मिक विचारों वाली भी होती है, इनको जगह जगह पे गाइड करने वाली, एक माँ की तरह इनको गाइड करती रहती है। इनको हमेशा किसी न किसी राय की ज़रूरत पड़ती है जो इनको ट्रैक पे लेके आए, इनको समझाए। और ए नंबर, ए अक्षर जो है एरीज राशि वाले लोग इनको काफ़ी बेनिफिशियल है। पाइसिस वाले कर्म स्थान की राशि है, और वर्गो वाले जो हैं जो वो भी इनके काफ़ी क्लोज रहते हैं। फोर्थ हाउस में बुध की राशि है।
अपनी सिस्टर को ये मतलब पालना पड़ता है। अगर उनकी सिस्टर है, अगर कुंडली में आपके बुध अच्छा है तो तो ठीक है, अगर बुध खराब है तो उसमें कुंडली में आपको पिछले जन्म में आपका कोई टैक्स है वो जो उनको देना पड़ता है। अपनी सिस्टर को स्टैंड करने से आपका भाग्य भी बढ़ता रहता है। उनकी हेल्प जरूर कीजिए, अपनी बहन को मीठा खिलाना बहुत अच्छा है इसमें। और मिथुन लगन वालों की कुंडली में जैसे जैसे इनकी एज बढ़ती है, आफ्टर 48 उनके बाद उनका घर बड़ा बनता है। और कोई भी घर बनाते हैं तो बेच के दूसरी जगह जरूर जाते हैं, ये एक जगह टिकते नहीं हैं। ये इनकी कुंडली में काफ़ी चीज़ें जो हैं मैंने ऑब्जर्व की हैं। और सेकंड, इनको जब भी कोई दिक्कत आती है तो कुंडली में उसकी वजह से आती है, क्योंकि इनके ड्यूल नेचर है। वहाँ पे बैठे उसकी बात कर दी, वहाँ पे बैठे उसकी बात कर दी, कोशिश करके कोई इधर की उधर बातें मत करे, ये उनको मैं सुझाव दूंगा। और जो लेडी हैं उनके लिए गणेश जी की उपासना, ओम गंग गणपते नमः मंत्र लेडीज़ के लिए खास करके अपने बच्चों की समृद्धि के लिए, बच्चों के बढ़ोतरी के लिए, विद्या में या उनके कोई भी चीज़ों में अड़चने आ रही हैं तो ओम गंग गणपते नमः, ये मिथुन लगन वालों की जो लेडीज़ हैं उनके लिए अगर वो मंत्र करते हैं तो उनके बच्चे जरूर तरक्की करते हैं जी। आठ नंबर इनकी राशि छठे भाव में पड़ती है और उनको लोन नहीं उठाना चाहिए, कोई भी कर्जा कहीं से भी उठाना नहीं चाहिए, क्योंकि इनका कर्जा काफ़ी देर बाद जाके निपटता है, जहाँ उनके कर्जे के बारे में सोच सोच के इनको टेंशन पड़ी रहती है। अगर इनको कोई लोन उठाते हैं, लोन को उनकी किस्तें टाइम पे चली जाएं, उसके लिए सबसे अच्छा लक्ष्मी उपासना है। लक्ष्मी उपासना करें और जिससे श्री सूक्तम का पाठ आटे का दिया जला के इकतीस बार फ्राइडे वाले दिन अगर करते हैं तो इनके कोई भी लोन बड़े से बड़ा हो, कर्जा इनके उतर जाएगा। नेगेटिव चीज़ें यही हैं कि इनको कर्जा नहीं उठाना चाहिए और अपना दुश्मन नहीं बनाने चाहिए। जितने भी वो कोशिश करें अपने दोस्तों में मिल के रहें, कोई ऐसी बातें ना करें जिससे वजह से वो दुश्मनी किसी के साथ पैदा हो, क्योंकि दुश्मनी इनको बहुत महंगी पड़ती है, जिसकी वजह से इनको सर झुकाना पड़ता है सभी के सामने। तो कोशिश करें किसी से दुश्मनी मत करें। मिथुन लगन में अगर आपकी कुंडली में शनि अच्छी स्थिति में नहीं है तो मैंने ये देखा है कि फैमिली में घुटनों की प्रॉब्लम जरूर आती है। घुटने एक एज में जाके घर में किसी की रिप्लेस कराने पड़ते हैं और साथ में इन लोगों को रेंट बहुत बढ़ना पड़ता है। एक पार्ट ऑफ लाइफ इनका किराए के मकानों पे अगर वो ओवरसीज़ गए हैं या कहीं पे गए हैं तो उनको रेंट काफ़ी भरना पड़ता है। और ये 48 तक है, 48 के बाद इनकी किस्मत हमेशा चमकती है और इनकी फैमिली में बच्चे विदेश ज़रूर जाते हैं, क्योंकि सात नंबर जो राशि है वो पंचम भाव में पड़ती है। देखिए जी, हर समस्या का हल है। मिथुन लगन वाले को जब भी जब भी कभी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले तो धन स्थान में जो कर्क राशि पड़ती है, शंकर भगवान के मंदिर में जाएं, सफ़ेद फूल लेके जाएं, इत्र लगा के उनके ऊपर जैसे वर्षा करें 43 डेज, तरतालीस दिन लगातार, ये कोई भी कर सकता है। सफ़ेद फूलों से ओम नमः शिवाय करके बारिश करें, अपने लिए धन की प्रे करें, हमारे कष्टों को हरिये, ओम नमः शिवाय मंत्र बोलते हुए सफ़ेद फूल शिवलिंग पे करें। और ग्यारह रुपये, चाहे वो कॉइन हो, एक इन्वेल्प में डालिए और अपना नाम लिखिए और पोस्ट ऑफिस में जाके फोर्टी थ्री डेज लगातार बॉक्स में डाल दीजिए। और ये तरतालीस दिन लगातार आप करेंगे, जैसे ही डाकिया वो पोस्ट खोलेगा, वो कोइन उसको मिलेंगे, तो मेरे को लगता है कि आपके आमदन के जरिए जो रुके पड़े हैं वो चलने शुरू हो जाएंगे। आप करके देखिएगा, कोई भी कर सकता है ये, ये किसी को मनाही नहीं है। और बृहस्पति कर्म स्थान में राशि पाइसिस है, गोल्डन फिशेस को कुछ ना कुछ डालते रहिए। सैटरडे वाले दिन गोल्डन फिश की पालना मुबारक होगी। ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम श्रीम बुद्धाय नमः, ये मंत्र बुद्ध का मंत्र है, एक हजार आठ बार करिए, उसके बाद देखिए चमत्कार। मिथुन लगन वालों, आपको ऐसी चमत्कारिक रिजल्ट मिलेंगे जिससे आपकी जो भी टेंशन है वो सोल्व हो जाएगी।
ये थी मिथुन लगन की वीडियो। बहुत जल्द हम कर्क लगन की वीडियो लेके आ रहे हैं।
नमस्कार।